ऑस्ट्रेलिया में subclass 600 one of the popular visa है। सब क्लास 600 वीजा के लिए आपको कैसे अप्लाई करना है, क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, कितनी रिक्वायर्ड फीस है, प्रोसेसिंग टाइम कितना है और कितना समय लगेगा आपको वीजा मिलने में, ये सारी चीजें हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर आप सही से अप्लाई करते हो ना, आफ्टर वॉचिंग दिस वीडियो आपके चांसेस 20% से 80% तक इंक्रीज हो जाएंगे वीजा अप्रूवल के। कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट चाहिए, तो आपको पासपोर्ट चाहिए, कोई भी एक आइडेंटिटी कार्ड चाहिए like national ID, Aadhaar card और ड्राइविंग लाइसेंस, बर्थ सर्टिफिकेट चाहिए चाहिए, बैंक स्टेटमेंट आपको चाहिए रहेगी, फिक्स्ड डिपॉजिट या कोई और टाइप का एसेट हो तो उसकी आप डिटेल निकलवा सकते हैं, इन्वेस्टमेंट किसी भी टाइप के गोल्ड, कार, प्रॉपर्टी हो सकती है, बिजनेस हो सकता है, तो वो सारी रिपोर्ट्स अपने पास रखें, टैक्स रिटर्न जरूर से रखें, personal as well as business, return ticket आपके पास होने होने चाहिए, साथ ही साथ आपके पास कवर लेटर होनी चाहिए और कवर लेटर दो पेजेस से ज्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, मतलब सारी चीजें बहुत क्रिस्प एंड क्लियर लिखी होनी चाहिए उसमें कि आपका मेन पर्पस क्या है, क्या करने जा रहे हो, वो सारी चीजें अच्छे से मेंशन होनी चाहिए। अगर आपका कोई वहां पे है, रिलेटिव है या दोस्त है, तो उसका आप घर का एड्रेस भी ले सकते हो और प्रॉब्ली उसका एक आईडी कार्ड जो कि आपको हेल्प करेगा। अदरवाइज आप अपनी होटल बुकिंग तैयार रखें। नेक्स्ट चीज आती है, ये ऑप्शनल चीज है, जैसे अगर आपके पास स्पॉन्सर लेटर है तो आपके चांसेस बहुत अच्छे होंगे, तो अगर आप अरेंज कर सकते हैं that would be really good. अगर आप विजिटिंग पे जा रहे हैं तो आपका मेन रीजन क्या है, क्या क्या विजिट करेंगे, उसकी एक आइटनरी, फाइनेंशियल कैसे मैनेज करेंगे, वो सारी चीजें आपकी बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। बैंक स्टेटमेंट में बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं कि जैसे मैं आज जा रहा हूँ तो मैं एक महीने से बहुत सारा फंड डालना शुरू कर दूंगा, तो वो रेड फ्लैग है। तो इसका लेजिट तरीका यह है कि आप अपनी बैंक स्टेटमेंट को सिक्स या ट्वेल्व मंथ पहले से प्लान करें, उसमें प्रॉपर फंड शो करके चलें, उसमें कोई भी क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा। वीजा फी एक सौ पचास डॉलर है। जैसे मैं कई बार वीजा इंटरव्यू के लिए गया हूँ तो मैंने देखा है कि तीन हजार चार हजार रुपए वीजा फीस होती है और कई लोग लाख रुपए तक पे करते हैं। ऐसा ही ऑस्ट्रेलिया के वीजा के केस में है, सेम वीजा के लिए कई एजेंट्स दस लाख रुपए तक चार्ज करते हैं। तो ऐसी चीजों में आप बच के रहिए। बहुत आसान प्रोसेस है, आप आराम से डेढ़ सौ डॉलर में खुद से अप्लाई कर सकते हैं। आपको तीन साल का मल्टीपल एंट्री वीजा मिलेगा। और एक और चीज, कोई भी डॉक्यूमेंट आपको फेक सबमिट करने की जरूरत नहीं है। अगर आपने फेक सबमिट करा तो आप पे बैन लगेगा, तीन साल तक आपकी एंट्री नहीं होगी और बाद में भी वो चीज हमेशा शो करती रहेगी आपके डॉक्यूमेंट पे, तो आफ्टर थ्री ईयर भी आपके अप्रूवल में बहुत ज्यादा दिक्कत होगी। और सब क्लास सिक्स हंड्रेड कैटेगरी के थ्रू आप वहां पे वर्क तो नहीं कर सकते, तो इस चीज को आप वॉयलेट मत करो क्योंकि पकड़े जाओगे तो आपको बैन लगाया जाएगा और आप एंट्री नहीं ले पाओगे दोबारा से। और इन केस अगर आपका वीजा पहली बार में रिफ्यूजल हो जाता है तो बहुत सारी कंट्री है जैसे यूएस है, वो आपको रीजन नहीं देते, बट ऑस्ट्रेलिया आपको डिटेल्ड रीजन देगा कि आपका क्यों रिजेक्ट हुआ। तो उन चीजों को आप रेक्टिफाई करके सॉल्व करके आप री अप्लाई कर सकते हो और आपका वीजा नेक्स्ट टाइम जरूर से अप्रूव होगा। सबसे पहले आप ऑस्ट्रेलिया हाई कमीशन की वेबसाइट खोलोगे तो वहां पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा टूरिस्ट वीजा का, उस पर आपने क्लिक करना है और क्लियरली लिखा है सब क्लास सिक्स हंड्रेड। आपको न्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करना है और उसके बाद ये आपके सामने ऑप्शन आ जाएंगे सारे के सारे। हमें विजिटर वीजा पे जाना है तो हमने उस पर क्लिक करा और अभी हमको सिक्स वीज़ा पे जाना है। उसमें क्लिक करने के बाद ये टर्म्स एंड कंडीशन वाला ऑप्शन आएगा, उसको क्लिक करके हमने नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया और हमसे ये पूछ रहा है कहाँ लोकेशन है। तो अभी हम करंटली ऑस्ट्रेलिया के बाहर हैं। जैसे ही हमने उस पर यस क्लिक करा, हमें सारी लोकेशन है। अब इन सारी लोकेशंस को हम धीमे धीमे फिलअप करेंगे, हमारी करंट लोकेशन एंड ऑल किस पर्पज के लिए जा रहे हैं वो क्लियरली डिफाइन करेंगे। अगर आप उसमें डिटेल देना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, उसको जरूर से समराइज करें, एक डिटेल दें कि क्यों हम जाना चाहते हैं। उसके नेक्स्ट करने के बाद एक नेक्स्ट पेज पे आएंगे जहां पे आपकी पूरी डिटेल मांगी जाएगी। तो अपनी डिटेल आप नाम वगैरह बाकी सारी चीजें आप फिलअप कर दीजिए, एड्रेस एंड ऑल, ये सारी चीजें यहाँ पे पूछे जाएगा, other identity documents and all. तो वो सारी फिलअप करने के बाद आप नेक्स्ट पेज पे आएंगे जहाँ पे वो सारी चीजें आप क्रॉस चेक करेंगे एक बार कि वो इन्फॉर्मेशन करेक्ट है नहीं है। उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अगर आपके साथ कोई बंदा है जो आज ट्रैवल कर रहा है तो आप यस कर सकते हैं, अदरवाइज नो करिए। तो ये सारी डिटेल आपसे दोबारा मांगी जाएंगी, उनको आप दोबारा फिलअप कर दीजिए। यहाँ पे अपनी फैमिली कितने मेंबर्स हैं या कौन कौन ट्रैवल कर रहा है तो वो डिटेल्स आप ऐड कर सकते हो। आपके साथ कोई अगर और एप्लीकेंट है तो ये अप्रूवल में बहुत आसानी रहेगी, वो भी उसको लिंक कर पाएंगे कि ठीक है ये बंदा वहाँ पे रहने या सेटल डाउन पर्पज से नहीं जा रहा, घूमने के मकसद से जा रहा है, वापस आ जाएगा। ये सारी डिटेल फिलअप करने के बाद एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री आपको देनी पड़ेगी, कौन सी कंपनी वगैरह, ये सारी डिटेल्स आप यहाँ पे दोगे, मेंशन करनी पड़ेगी। उन डिटेल्स को मैं हाइड कर दे रहा हूँ। यहाँ पे आपके फंड का सोर्स भी उनको रिवील करना पड़ेगा, तो आप अपनी डिटेल लिख सकते हो कि आपके पास कितना फंड है या क्या है। जितना डिटेल्स आप क्लियरली उनको लिखोगे उतना ज्यादा उनको बेटर आइडिया होगा। ये सारी हेल्थ से रिलेटेड है कि आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। ये वीजा हिस्ट्री के बारे में पूछा जा रहा है कि आप किस किस कंट्री में ट्रेवल करे हो नहीं करे हो, वो सारी डिटेल यहाँ पे आप मेंशन कर देना। ये लास्ट ऑप्शन है डिक्लेरेशन का, तो यहाँ पे सारी वार्निंग है, इसको अच्छे से पढ़ना। ये फास्टैग सर्विस है कि अगर आप फास्टैग सर्विस लेना चाहते हो तो एक्स्ट्रा आपने एडिशनल फी पे करनी होगी, बट हमने नहीं लेनी है। नॉर्मल भी पंद्रह बीस दिन में आपका अप्लाई हो जाता है तो आपको जरूरत नहीं होनी चाहिए। तो उसको एक बार क्रॉस वेरीफाई करोगे, ये सारी डिटेल्स आपके सामने आ गई है। और नेक्स्ट पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो एक विंडो आएगी payment की। Payment जैसे ही कंप्लीट करोगे आपका वीजा सबमिट हो जाएगा और आपने वेट करना है सेवन टू फिफ्टीन डेज में। अमूमन फिफ्टीन डेज में आ जाता है वीजा, एक बार महीना भी लग सकता है, बट आपको क्लियरली ईमेल आ जाएगा कि आपका एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट हुआ है। रिजेक्ट हुआ है तो रीजंस होंगे, रीजंस को रेक्टिफाई करके आप रीअप्लाई कर सकते हो।